Hello everyone, my name is Trivesh and you watching my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में भी आप लोगों को बहुत ही यूज़फुल स्ट्रक्चर, सेंटेंसेस, सबटाइटल्स मिलने वाले हैं और मैंने कोशिश की है कि कुछ और अच्छे अच्छे से कुछ वर्ड्स का यूज़ कर सकूं जाकि ताकि थोड़ा सिंपल से आप थोड़ा सा कुछ अलग सीख सकें। तो बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, बहुत यूज़फुल होने वाली है। तो सर चलिए शुरू करते हैं। देखिए, पहला यहाँ पर सेंटेंस लिखा हुआ है, तुम क्या करना चाह रही हो। ठीक है, अब एक तो हो गया वांट का हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं कि what you want to do, एक तरीका तो ये हो गया। ठीक है, एक होता है कि तुम मतलब जैसे क्या करने वाले हो, दिमाग में क्या चल रहा है, क्या करना चाह रहे हो, उस चीज़ के लिए हम अप टू का भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, कि what are you up to, इस तरीके से। तो जो सेंटेंस है बेसिकली यहाँ पर जो सेंटेंस है ये हम प्रेजेंट इंडेफिनिट में बना सकते थे। ठीक है, कि what do you want to do, यहाँ पर डू का यूज़ कर दिया गया। ठीक है, कि तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में हो गया क्वेश्चन वाला सेंटेंस। सबसे पहले question word, main word, doer और एक्शन। तो क्वेश्चन वर्ड हुआ what, main word लगा do, doer आया यू, और एक्शन क्या है करना चाहना। ठीक है, सो चाहना यहाँ पर एक्शन है। So want, what do you want करना, टू do. तो ये जो दूसरा जो डू आएगा ये करने वाले वाले सेंस के लिए आया। ठीक है, दूसरा तरीका है कि इसको हमने सिंपल प्रेजेंट की फॉर्म में रखा। ठीक, कि जैसे हम बोलते हैं ना मन में क्या चल रहा है, क्या इरादा है तुम्हारा, इस तरीके से। सो यहाँ पर हम सिंपल प्रेजेंट में बोल सकते हैं कि what are you up to. ठीक है, what are you up to. अब कि ये, जैसे मैं बोल रहा हूँ भाई मैं ये करने वाला हूँ या फिर मैं ये करना चाह रहा हूँ, मेरा ये इरादा है, so I am up to do this, इसको ऐसे भी यूज़ किया जा सकता है। ठीक है, so what are you up to, तुम क्या करना चाह रही हो, क्या इरादा है, इस तरह से बना सेंटेंस। अभी कह रहे क्या तुम नहीं जानते कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ। दो सेंटेंसेज हैं और दोनों ही यहाँ पर प्रेजेंट इंडेफिनिट के सेंटेंस हैं। जो पहला सेंटेंस है क्या तुम नहीं जानते, यहाँ पर क्वेश्चन नेगेटिव सेंटेंस है। और देखो क्वेश्चन वो वाला है जिसका जवाब मैं हाँ या ना में दे सकता हूँ, क्या भी शुरू में आ रहा है, तो क्या तुम नहीं जानते। तो इसका जो फॉर्मूला है वो हम मैंने कई बार बताया, सिंपल लगेगा आपका। सबसे पहले आपका आता है इसमें मेन वर्ड। जब भी इस तरीके का सवाल आ जाए जिसका जवाब आप हाँ या ना में दे सकते हो, फिर शुरू में क्या लगा हुआ है कि क्या ऐसा है, क्या वैसा है, क्या ये करते हो, इस तरीके से, तो सबसे पहले मेन वर्ड आएगा। तो यहाँ पर मेन वर्ड, फिर डूअर, और नेगेटिव है तो उसके बाद not, main word, doer, not और एक्शन। ठीक है, मेन वर्ड, डूअर, not और एक्शन। ठीक, सो यहाँ पर मेन वर्ड क्या लगेगा, डू. ठीक है, क्या तुम नहीं जानते, डू, फिर डूअर आया तुम, यू, फिर आया नॉट, और एक्शन के यहाँ पर जानना, no, do you not know. दूसरा इसमें डू के साथ आप नॉट को मर्ज कर सकते हैं, डोंट you know, इस तरीके से। सो डोंट you know या फिर you don't know, ठीक है, डू यू नॉट नो, क्या तुम नहीं जानते। की के लिए दैट लगाया, मैं तुमसे प्यार करती हूँ। कौन सा सेंटेंस है, प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, ता है, ती है, ते है भी आ रहा है। सो सिंपल सेंटेंस है, ना ही क्वेश्चन है और ना ही यहाँ पर नेगेटिव है। ठीक है, सो मैं तुमसे प्यार करती हूँ, डूअर, मेन वर्ड और एक्शन। डूअर कौन है, मैं, आई। मेन वर्ड लगेगा डू, एक्शन क्या है, प्यार करना, लव। अब जो डू है वो छुपेगा लव में, ठीक है, और कोई चेंज नहीं आएगा।
I love you, ठीक है, इस तरीके से सेंटेंस बना। तो ये जो सेंटेंस है छोटा सा आई लव यू, इस तरीके से ही बनता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस होता है। अगर यहाँ पे आई के जगह कोई सिंगुलर टर्म होती, जैसे ही, शी या कोई नाम होता, तो पहले आता वो, जैसे मैंने बोला राहुल, राहुल, फिर मेन वर्ड आता डज, एक्शन क्या है लव। अब डज छुपता लव में तो क्या होता, लव्स हो जाता कि राहुल लव्स यू, ठीक। तो पूरा सेंटेंस क्या बना, क्या तुम नहीं जानते कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ, don't you know that I love you. बहुत दिन बाद ये मौका मिला है, ठीक है, बहुत दिन बाद ये मौका मिला है, मुझे ये मौका मिला है बहुत दिन बाद, इस तरीके से। सो, बहुत दिनों के बाद इस चीज़ के लिए आप तो एक टर्म का यूज़ कर सकते हो, कई कई सारी चीज़ें आ सकती हैं। एक तो ये हो गया कि after so many days, after many days, ठीक है, आफ्टर अ वाइल, ठीक है, इस तरीके से। दूसरा है आफ्टर सो लॉन्ग, ठीक, तो सो लॉन्ग में भी वही आता था कि काफ़ी टाइम के बाद, ठीक है। सो आफ्टर सो लॉन्ग मुझे ये मौका मिला है, ठीक है, सो ये मौका मिला है मुझे। अब ये सेंटेंस कौन सा है, यहाँ पर देखो मिलना, मैंने कई बार बताया हुआ है, मिलना एक एक्शन के तरह ही हम ट्रीट करते हैं। और यहाँ पर इस वर्ड के लिए चाहे मिलना हो, लेकर आना हो, ठीक है, लाना हो, इस चीज़ के लिए हम जो एक्शन का यूज़ कर सकते हैं ना, वो एक्शन का यूज़ होता है गेट, ठीक है, गेट, ठीक। जैसे मैं बोलूँ मैं तुम्हारे लिए ये लाया हूँ, so I have got this for you, ठीक है, मुझे ये मिला है, I have got. दोनों तरीके से बिल्कुल सही है, सेंटेंस सेम साउंड कर रहे हैं लेकिन मीनिंग्स अलग अलग हैं। तो यहाँ पर मिलने के लिए गेट का यूज़ किया गया है। सो मुझे ये मौका मिला है, ठीक है। अब सेंटेंस कौन सा है, सेंटेंस है ये हमारा प्रेजेंट परफेक्ट, एंड में आ है, ई है, ए है, आ रहा हो, या फिर कोई चीज़ चुका है, चुकी है, तो प्रेजेंट परफेक्ट का सेंटेंस हो गया। सो डूअर, मेन वर्ड और एक्शन की थर्ड फॉर्म, ठीक है। सो डूअर कौन है, मुझे मिला है, आय। हिंदी में मुझे मेंशन नहीं है लेकिन ये चीज़ समझने वाली है। आय, मेन वर्ड लगा यहाँ पर हमारा हैव, एक्शन क्या है, मिलना, गेट, गेट की थर्ड फॉर्म लगी got. So I have got this chance, ठीक है, क्या मिला है, ये मौका, दिस चांस। सो पूरा सेंटेंस क्या बना, बहुत दिनों बाद ये मौका मिला है, आफ्टर सो लॉन्ग या फिर after many days I have got this chance, इस तरीके से सेंटेंस बना। मैं इस मौके को नहीं जाने दूंगी। अब देखो यहाँ पर जो एक्शन है, कोई चीज़ करने देना, कोई चीज़ होने देना, करने देना, यहाँ पर जो हमारा एक्शन होता है ना, वो होता है हमारा let, L E T, let, ठीक है। तो सेंटेंस कौन सा है, ये हो गया हमारा फ्यूचर इंडेफिनिट का सेंटेंस और नेगेटिव सेंटेंस है फ्यूचर इंडेफिनिट का, ठीक। So doer, main word, not और एक्शन, यही फॉर्मूला लगेगा क्योंकि नेगेटिव है। डूअर, मेन वर्ड, नॉट और एक्शन। डूअर कौन है, मैं, आई। मेन वर्ड लगेगा विल, ठीक है। फिर आया not, I will not. Action क्या है, क्या नहीं करने दूंगा, नहीं जाने दूंगी। So I will not let, ठीक है। अब क्या नहीं करने दूंगी, इस चांस को नहीं जाने दूंगी। So I will not let this chance go, ठीक है, ऐसे सेंटेंस बना। विल और नॉट को हम मर्ज करके वोंट बना देते हैं, तो सेंटेंस बन जाएगा हमारा I won't let this chance go, मैं इस मौके को नहीं जाने दूंगी, ठीक है।
अभी कह रहा है हम इस पर बाद में बात कर सकते हैं, ठीक है, हम इस पर बाद में बात कर सकते हैं। कौन सा सेंटेंस है? सकता है, सकती है, सकते हैं वाला, ठीक है। तो ये सेंटेंस हमारा है कैन वाला, कि हम ये कर सकते हैं, वो कर सकते हैं, ठीक है। सो हम इस पर बाद में बात कर सकते हैं। अब ये डब्ल्यू ओ नहीं है, ये वी है, डब्ल्यू ई, ठीक है। So we can talk on this later. Simple बनेगा, doer main word action. Doer कौन है? हम, वी। मेन वर्ड क्या लगेगा? कैन, ठीक है। और एक्शन क्या है यहाँ पर? बात करना। So talk, we can talk इस पर, ठीक है, ऑन दिस, बाद में लेटर, ठीक। तो पूरा सेंटेंस हमारा क्या बना? हम इस पर बाद में बात कर सकते हैं, we can talk on this later. ये कह रहे अगर मैं तुम्हें जाने दूं तो तुम गायब हो जाओगे, ठीक है। तो बनाया मैंने कैसे इंग्लिश में कि तुम गायब हो जाओगे अगर मैं तुम्हें जाने दूं। पहला जो सेंटेंस है तुम गायब हो जाओगे, ठीक है, दो तरीके से सेंटेंस ये बन सकता है। एक हो गया फ्यूचर इंडेफिनिट, हो जाने के लिए मैं यहाँ पर गो का यूज़ कर सकता हूँ, गेट का यूज़ कर सकता हूँ कि you will go vanished, you will get vanished. ये हो गया मेरा कौन से फॉर्म में, ये हो गया मेरा प्रेजेंट इंडेफिनिट के, कि मैंने यहाँ पर एक एक्शन ले लिया कि तुम इस फॉर्म में बदल जाओगे, तो यहाँ पर मैंने गेट को बिकम या बिकम का यूज़ कर सकता हूँ, गेट का कर सकता हूँ, गो का यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। तो एक्शन के तौर पर मैं ये कर सकता हूँ कि यू विल गो वैनिश्ड, ठीक है। दूसरा है कि तुम किसी कंडीशन के अंदर चले जाओगे, ठीक। तो ये मैं सिंपल, सिंपल फ्यूचर के सेंस में भी बना सकता हूँ। सिंपल फ्यूचर मतलब जहाँ एक्शन ना हो, कि तुम इस कंडीशन के अंदर होगे। जैसे मैं बोलूँ कि ही विल बी अपसेट, कि भाई वो उदास हो जाएगा ऐसे देखेगा तो इस चीज़ को, सो ही विल बी अपसेट, कि वो अपसेट की कंडीशन में होगा। सेम यहाँ पर कि तुम गायब की कंडीशन में आ जाओगे, ठीक है। सो तुम गायब हो जाओगे, तो यहाँ पर फॉर्मूला क्या लगेगा, किस पर काम होगा, फिर मेन वर्ड, फिर क्या काम होगा, उसकी थर्ड फॉर्म आ जाएगी, ठीक है। तो कौन, किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड, और वो क्या होगा वो, तो किसकी बात कर रहे हैं, तुम, यू। मेन वर्ड लगेगा सिंपल फ्यूचर के सेंटेंसेस में will be, so you will be, अब तुम क्या हो जाओगे, गायब, सो वैनिश। अब वैनिश की कंडीशन में होगे तो वैनिश्ड, ईडी लग जाएगा। जैसे सरप्राइज की कंडीशन में होने पर क्या होता है, सरप्राइज्ड, जैसे बोला I am surprised, I will be surprised, तो ईडी लगा दिया मतलब मैं उस कंडीशन में होऊँगा, ठीक है। सो अगर मैं तुम्हें जाने दूँ तो तुम गायब हो जाओगे, तो पहला जो है तुम गायब हो जाओगे, यू विल वैनिश्ड। दूसरा है अगर मैं तुमको जाने दूँ, अब ये चीज़ मैंने बताया हुआ है, अगर मैं तुमको जाने दूंगी, ये फ्यूचर के सेंटेंस होते हैं, लेकिन अगर इसमें अगर इफ़ लग गया तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट के सेंस में बनेंगे, ये अगर मैं तुम्हें जाने देती हूँ इस तरीके से बनेगा, ठीक है। सो अगर मैं तुम्हें जाने देती हूँ, अगर के लिए इफ़ लगाया साइड में रख दिया, मैं तुम्हें जाने देती हूँ। अब कोई चीज़ करने देना, मैंने अभी बताया था एक्शन क्या होता है, ऐसे सेंटेंसेस में हमारा एक्शन होता है लेट, ठीक है। सो डूअर, मेन वर्ड और एक्शन।
अगर मैं तुम्हें जाने देती हूँ, मैं तुम्हें जाने देती हूँ। डूअर कौन है? मैं, आई। मेन वर्ड लगेगा do, present indefinite के सेंस में बनाएंगे तो do. Action क्या है यहाँ पर? लेट, ठीक है। So I do let, do छुपेगा late में और कोई चेंज नहीं आया। I let, क्या करने दूंगी? तुम्हें जाने, you go, ठीक है। तो पूरा सेंटेंस क्या बना? अगर मैं तुम्हें जाने देती हूँ, अगर मैं तुम्हें जाने दूंगी, if I let you go, if I let you go. तो पूरा सेंटेंस क्या बना? अगर मैं तुम्हें जाने दूँ तो तुम गायब हो जाओगे, you will be vanished if I let you go. चाहो तो इसको आगे पीछे बना सकते हो कि if I let you go you will be vanished. दोनों तरीके से सेंटेंस बन सकता है और दोनों तरीके से बिल्कुल सही है। इसलिए हमें अभी यही बात करनी है, ठीक है, बिल्कुल अभी और यही बात करनी है। अब देखो कोई काम करना है, ठीक है, ऐसे सेंटेंसेस में हम शुड का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, कि भाई मैं बोलूँ कि मुझे जाना है तो I should go, ठीक है, चाहिए वाले सेंस के लिए भी हो जाता है और ऐसे सेंटेंसेस के लिए भी कि मुझे ये करना है, मुझे वो करना है। Need to, want to, have to, has to का भी मैंने यूज़ बताया ही हुआ है। अगर किसी चीज़ की ज़रूरत है कि भाई मुझे जाना है, घर पे कुछ काम है, सो I need to go. अगर मैं चाहता हूँ जाना, घर पे कुछ बहुत बढ़िया चीज़ है, I want to go. अगर मजबूरी है यार, I have to go, ठीक है। तो यहाँ पर बात करनी है तो एक मज-, एक ज़रूरत वाली चीज़ आ रही है, नीड टू, ठीक है। तो यहाँ पर जो मेन वर्ड यूज़ होगा वो हमारा नीड टू वर्ड यूज़ होगा, मेन वर्ड। इसीलिए के लिए सो लगाया, सो की जगह आप that is why भी लगा सकते हो और सो का भी यूज़ कर सकते हो। हमें अभी यही बात करनी है। सो डूअर, मेन वर्ड और एक्शन। डूअर कौन है? हमें, we. Main word लगा नीड टू। एक्शन क्या है? बात करना, talk. So we need to talk, यहीं, राइट here right now, अभी यहीं पर ही। So right here right now का यूज़ ऐसे हुआ। तो पूरा सेंटेंस क्या बना? इसीलिए हमें अभी यहीं बात करनी है। So we need to talk right here right now, फिर that is why we need to talk right here right now. ये कह रहा है सुनो, अपनी हद में रहो। सुनो, लिसन, अपनी हद में रहो। अब ये सेंटेंस कौन सा है? ये है जहाँ पर मैं किसी को कुछ करने के लिए बोलता हूँ कि ये करो, वो करो, ऐसे मत करो, वैसे मत करो, ठीक है। तो ये सेंटेंस क्या होता है? ये सेंटेंस do वाले होते हैं। अब अगर मैं किसी को कुछ करने के लिए बोल रहा हूँ तो डू छुपा रहेगा एक्शन के अंदर कि मैं जो काम करने के लिए बोल रहा हूँ उसमें छुपा रहेगा। अगर मैं किसी चीज़ को ना करने के लिए बोल रहा हूँ तो नॉट के साथ डू बाहर आ जाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा? यहाँ पर सिंपल है कि मैं किसी को कुछ करने के लिए बोल रहा हूँ, अपनी हद में रहो, ठीक है। तो यहाँ पर सेंटेंस बनेगा जिस काम को मैं करने के लिए बोल रहा हूँ उस चीज़ से, तो हद में रहो, रहने से। So stay in your limit, ठीक है, स्टे इन योर लिमिट्स, कि अपनी हद में रहो। लिमिट्स आना चाहिए था, लिमिट लिख दिया यहाँ पे, एस समझ जाना। सो अपनी हद में रहो, स्टे इन योर लिमिट्स। मुझे पता है कि तुम मुझसे प्यार करती हो। इसके अंदर दो सेंटेंसेस हो गए। पहला, मुझे पता है मतलब मैं जानता हूँ, ये हो गया present indefinite sentence. Doer main word action. Doer कौन है? मैं, I. Main word do, action क्या है? जानना, पता होना, नो। डू छुपा नो में कोई चेंज नहीं आया। I know, मुझे पता है, मैं जानता हूँ।
तुम मुझसे प्यार करती हो, ये सेंटेंस भी प्रेजेंट इंडेफिनिट ही है, ठीक है। सो तुम मुझसे प्यार करती हो, यहाँ पर भी डूअर मेन वर्ड एक्शन, क्योंकि ना नेगेटिव और ना ही क्वेश्चन है। डूअर कौन है? तुम, यू। मेन वर्ड लगेगा डू, एक्शन क्या है? प्यार करना, लव। सो डू छुपा लव में कोई चेंज नहीं आया। यू लव मी, तुम मुझसे प्यार करती हो, लेकिन बट मैं किसी और से प्यार करता हूँ। प्रेजेंट इंडेफिनिट ही है, डूअर मेन वर्ड एक्शन, फिर से वही फॉर्मूला लगा मेरा, ठीक है। डूअर कौन है? मैं, I, main word do, action क्या है? प्यार करना, लव, ठीक है। डू छुपा लव में कोई चेंज नहीं आया। But I love someone else, लेकिन मैं किसी और से प्यार करता हूँ। तो पूरा सेंटेंस मेरा क्या बना? मुझे पता है कि तुम मुझसे प्यार करती हो, लेकिन मैं किसी और से प्यार करता हूँ। I know you love me but I love someone else. अभी कह रही है, ये कह रही है मुझसे ज़्यादा तुमसे कोई प्यार नहीं कर सकता, ठीक है। तो यहाँ पर जो सेंटेंस है कैन वाला है, नेगेटिव है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर कोई नहीं को मैं अगर वर्ड ले लूँ नो वन, तो यहाँ पर मेरा डूअर हो गया नो वन, ठीक है। So doer main word action, doer कौन है? कोई नहीं कर सकता, so no one, main word लगा मेरा कैन, एक्शन क्या है? प्यार करना, love. No one can love, कोई प्यार नहीं कर सकता तुम्हें, you, no one can love you जितना मैं करती हूँ, ठीक है, या फिर मुझसे ज़्यादा, no one can love you more than I do. I do का मतलब मैं करती हूँ, ये एंड में आई डू प्रेजेंट इंडेफिनिट है, मैं करती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर doer main word action, doer कौन है? मैं, आई, मेन वर्ड लगा डू, और एक्शन भी क्या है? डू, करना, ठीक है। तो डू छुपा डू में और कोई चेंज नहीं आया, वो डू ही रहा, ये चीज़ समझने वाली है, ठीक है। So no one can love you more than I do, मुझसे ज़्यादा तुमसे कोई प्यार नहीं कर सकता। मैं तुम्हें किसी को भी अपने से दूर नहीं ले जाने दूंगी, ठीक। अब यहाँ सेंटेंस समझना बहुत ध्यान से। फ्यूचर इंडेफिनिट सेंटेंस है, ये मैं नहीं करने दूंगा, गागी के आ रहा है, नेगेटिव सेंटेंस भी है कि नहीं भी आ रहा है। और यहाँ पर एक्शन क्या है? एक्शन है यहाँ पर करने देना, मतलब लेट, वही जो मैं, मैंने आपको शुरू से बताया है। तो एक्शन है यहाँ पर लेट, ठीक। So doer main word not और एक्शन, डूअर कौन है? मैं, आई, मेन वर्ड लगा विल, फिर आया नॉट, एक्शन क्या है? Let, I will not let, मैं नहीं करने दूंगी क्या? ले जाने नहीं दूंगी किसी को भी। I will not let anyone take you away from me, ठीक है, या फिर I will not let take you away from me, ऐसे भी बना सकते हो, या फिर I won't let anyone, कि मैं किसी को तुमसे, मतलब किसी को भी नहीं करने दूंगी, क्या नहीं करने दूंगी कि मैं किसी को भी तुम्हें अपने से दूर नहीं ले जाने दूंगी, ठीक है। So I won't let anyone take you away from me, ठीक। सो लेट के बाद एनी वन क्यों आया है कि मैं किसी को, मैं, मैं नहीं करने दूंगी क्या, किसी को भी नहीं, I won't let anyone, ठीक है। जैसे मैं बोलूँ उसको मत जाने दो, so do not let him go, ठीक है। तो किसको नहीं करने देना है और फिर क्या नहीं करने देना है। So I will not let किसको, किसी को भी, एनी वन, क्या नहीं करने दूंगी, ले जाने नहीं दूंगी, take you away from me, इस तरीके से सेंटेंस बना। तो पूरा सेंटेंस क्या बना, मैं तुम्हें किसी को भी अपने से दूर नहीं ले जाने दूंगी, I will not let anyone take you away from me.
तुम वापस आ रहे हो या नहीं, ठीक है। तो कौन सा सेंटेंस है, रहा है, रही है, रहे है, वो वाला कि तुम आ, क्या तुम वापस आ रहे हो या नहीं, ठीक। तो यहाँ पर क्या शुरू में नहीं लगाया, लेकिन समझ में आ रहा है कि यहाँ पर एक सवाल ही पूछा जा रहा है। हिंदी में हम कई बार इस तरीके से बोलते हैं, भाई तुम वापस आ रहे हो नहीं, तू पार्टी में जा रहा है, सिर्फ टोन से समझ में आया, एक्सप्रेशन से समझ में आया, तू पार्टी में जा रहा है, लेकिन एक सवाल है, बता नहीं रहा है वो, ठीक है। तो यहाँ पर भी सवाल है, क्या तुम वापस आ रहे हो या नहीं। तो मैंने बताया अगर ऐसा सवाल आ जाए क्या होगा, मेन वर्ड सबसे पहले आ जाएगा। मेन वर्ड क्या लगेगा, रहा है, रही है, रहे है, तुम वापस आ रहे हो, यू आर कमिंग, तो मेन वर्ड लगा मेरा आर. सो यहाँ पर आर सबसे पहले आ जाएगा। सो यहाँ पर सबसे पहले मेन वर्ड, फिर डूअर और फिर एक्शन के फर्स्ट फॉर्म में I N G, क्योंकि कॉन्टीन्यूस सेंटेंस है। सो मेन वर्ड लगा आर, डूअर क्या है तुम, यू, एक्शन क्या है वापस आना, coming back, are you coming back या नहीं और नॉट, ठीक। तो पूरा सेंटेंस मेरा क्या बना यहाँ पर, तुम वापस आ रहे हो या नहीं, are you coming back और नॉट. तो ये थी आज की वीडियो, आज के सेंटेंसेस। आई होप वीडियो आपके लिए यूजफुल रही होगी। कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ मुझसे पूछिए। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, नए हैं लाइक सब्सक्राइब दोनों कीजिए। Thank you.